सब्सक्राइब करें Dawabazar यूट्यूब चैनल नए videos को पाने के लिए। दोस्तों, जब भी आप बीमार पड़ते हैं और डॉक्टर के पास जाते हैं तो ज़्यादातर डॉक्टर्स injection को प्रेफर करते हैं, क्योंकि injection का असर टैबलेट के मुकाबले जल्दी होता है। तो आप जानना चाहेंगे वो कौन से injection है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नंबर वन, गैस्ट्रिक अल्सर। अगर पेट में किसी भी कारण एचसीएल की मात्रा बढ़ जाती है तो हम इन anti ulcer injection का यूज कर सकते हैं। सबसे पहले तो ज्यादा चलने वाले injection है पैंटोप्राजोल और रेनिटिडिन, जो हम आईएम या आईवी दोनों तरीके से दे सकते हैं। दोनों में से एक ही यूज करना है, साथ में नहीं लेना है, जिससे हमें अच्छा रिजल्ट मिल सकता है। नंबर दो, एनाल्जेसिक यानी पेन किलर, जिसमें डाइक्लोफेनेक नाम से मुख्य रूप से एक ड्रग होता है जो दर्द को कम करने के लिए दिया जाता है, जो आईएम रूट से ही दिया जाता है, जो डायनापर ब्रांड नेम से फेमस है। अब इसे यूज कब करना है? अगर आपको कहीं पर भी बॉडी पेन है तो आप इसे यूज कर सकते हैं। बोन्स में पेन हो, स्टोन की बीमारी में पेन हो तो भी इसे यूज कर सकते हैं। दोस्तों, सिर्फ 10 सेकंड का एक काम करना है, सब्सक्राइब का बटन को दबाना है, जिससे हमें मोटिवेशन मिलेगा और अच्छी वीडियो बनाने के लिए। नंबर तीन, antibiotic injection. दोस्तों, जब भी हमारे बॉडी में बैक्टीरियल इंफेक्शन होता है तब हमें antibiotic injection दिए जाते हैं, जो हमें आईवी और आईएम दोनों तरीके से दिए जाते हैं, जिसमें कई ब्रांड नेम आते हैं जैसे सेफ्ट्राएक्सोन, एमिकासिन, जेंटामाइसिन, जो कॉमनली डॉक्टर के द्वारा यूज किए जाते हैं। Number four, abdominal pain. दोस्तों, कई बार हमारा पेट फूल जाता है या सूजन आ जाती है, किसी कारण से एब्डोमिनल पेन जिसे कहते हैं, वह जब होने लगता है, सरल भाषा में पेट दर्द जब होने लगता है तब यह injection दिए जाते हैं, जो आईएम रूट यानी इंट्रामस्क्यूलर के द्वारा दिए जाते हैं, जिसमें साइक्लोपाम, ड्रोटावेरिन, हायोसाइन आदि तरह के ब्रांड नेम आते हैं। Number five, bleeding. दोस्तों, किसी को ज्यादा ब्लीडिंग हो रही हो यानी खून बह रहा हो, किसी एक्सीडेंट के कारण ब्लीडिंग हो रही हो, तो इसे रोकने के लिए ट्रानेक्सामिक एसिड injection का यूज किया जाता है। Number six, anti allergic injection. अगर हमारे बॉडी पर किसी भी तरह से एलर्जी हो रही हो, रैशेस होते हो, खुजली या आने लगती है, तब हम इन injection का यूज आईवी के द्वारा या फिर आईएम के द्वारा भी किया जाता है, जिसमें फिनरमैन एविल injection, मिथासोन, बीटामिथासोन आदि कई तरह के ब्रांड नेम कॉमनली यूज किए जाते हैं। पर अगर किसी पेशेंट को ज़्यादा तकलीफ हो तो एविल इंजेक्शन और डेक्सामिथासोन इंजेक्शन को साथ में दे सकते हैं, जिससे पेशेंट को जल्दी राहत मिल सकती है। तो दोस्तों, यह थी हमारी कॉमनली यूज इंजेक्शन के बारे में शॉर्ट में जानकारी। कुछ इंजेक्शन छूट गए हो तो उसमें हम आगे भी वीडियो बनाते रहेंगे। तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे और सब्सक्राइब करना ना भूलें।